देश के कुछ राज्यों में मानसून के असर से बाढ़ की स्थिति बनी हुई है। जलभराव के कारण लोगों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। दिल्ली के कुछ हिस्सों में आज भी बाढ़ जैसी स्थिति रही। पुराने रेलवे पुल पर यमुना नदी का जलस्तर खतरे के निशान से ऊपर चल रहा है। इससे यातायात बाधित रहा। इसी तरह उत्तर प्रदेश के कई जिलों में बाढ़ के कारण करीब ढाई लाख से अधिक लोग प्रभावित हैं। इस बीच उत्तर प्रदेश के राहत आयुक्त ने बाढ़ को लेकर प्रशासनिक तैयारियां तेज कर दी है। इसके साथ ही लोगों को बाढ़ से बचाने राहत चौपालों के जरिए जागरूक किया जा रहा है। इधर HCHATTISGARH में कुछ स्थानों पर हल्की वर्षा हुई। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटों के दौरान बस्तर और सरगुजा संभाग के कुछ स्थानों पर गरज चमक के साथ बारिश और वज्रपात होने की संभावना जताई है। इसके पहले कल राजधानी रायपुर में बादल छाए रहे और हल्की बारिश हुई।